Hello friends, welcome to Quant Study. आज हम करने जा रहे हैं प्रॉफिट एंड लॉस का पार्ट थर्ड, जिसमें हम एक ट्रिक सीखेंगे। उसके अलावा डिसऑनेस्ट वेंडर्स का एक नया कंसेप्ट, नया केस पढ़ेंगे और उनके सारे कंसेप्ट सीखेंगे। ठीक है, शुरू करने से पहले मैं चाहूँगा कि आप हमें हमारे यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब कीजिए। इसके अलावा हम फेसबुक और INSTAGRAM पर भी एक्टिव हैं। जल्दी से हमें हर जगह फॉलो कर लीजिए और किसी भी अपडेट को मिस मत कीजिए। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। ये क्वेश्चन आज के कंसेप्ट पे बेस नहीं है, ये क्वेश्चन मैंने जो आपको पार्ट सेकंड कराया था उसके कंसेप्ट पे बेस है। एक सीधी सी चीज़ बता दूं, मैंने आपके उस time भी कहा था कि जब हमारी एस पी इक्वल दी होगी या C P of first product equals to S P of second product, ऐसा कुछ भी दिया होगा तो हम एक जो चीज़ लगाएंगे वो है फ्रैक्शन मेथड। फ्रैक्शन मेथड में क्या था, जो हमें परसेंटेज दी होगी उसको हम फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लेंगे। जैसे टेन परसेंट की वैल्यू आ गई वन बाय टेन, तो नीचे वाली टर्म होगी सी पी, ऊपर वाली टर्म प्रॉफिट या लॉस जो भी कहा हुआ होगा उससे हम निकालेंगे एस पी। ऐसे करते करते तीन आर्टिकल्स हैं हमारे पास, तीनों आर्टिकल्स के एस पी निकालेंगे, उन सब एस पीज़ को इक्वल बनाएंगे। तो जो भी हमारी सी पी वगैरह जो भी आएगा वो सब आपने देखना है, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके प्रैक्टिस क्वेश्चन है, इसको आपने खुद सॉल्व करना है और अपने आंसर को कमेंट सेक्शन में पोस्ट करना है। ठीक है, तरीका मैंने बता दिया, किस कैसे टाइप के क्वेश्चन पे ये तरीका अप्लाई होता है ये भी मैंने बता दिया, कैसे करना है ये भी मैंने बता दिया। अब आपको खुद सॉल्व करना है और आंसर कमेंट सेक्शन में पोस्ट करना है। हम चलते हैं हमारे आज के ट्रिक पर। तो ट्रिक क्या है, आपने एक सिंपल सी चीज़ याद रखनी है कि ट्रिक ये वाली कहाँ कहाँ अप्लाई होगी और जहाँ जहाँ अप्लाई होगी वहाँ कैसे अप्लाई होगी। सबसे पहली चीज़, ये ट्रिक उन जगहों पे अप्लाई होगी जहाँ पर दो आर्टिकल्स को बेचा जा रहा होगा इक्वल एसपी पे। इक्वल एसपी यानी पहले आर्टिकल की सेलिंग प्राइस भी सेम और दूसरे आर्टिकल की सेलिंग प्राइस भी सेम, और सेम प्रॉफिट परसेंटेज अगर वो अर्न कर रहा है पहले आर्टिकल को बेचने पर, तो सेम लॉस परसेंटेज उसको अर्न करना चाहिए सेकंड आर्टिकल को बेचने पर। यानी सपोज कर लीजिए दो आर्टिकल्स हैं, दोनों की एसपी है हंड्रेड हंड्रेड, ठीक है। सीपी क्या है वो अलग चीज़ है, अभी हम एसपी की बात कर रहे हैं क्योंकि मैंने यहाँ पर मेंशन किया ना इक्वल एसपी होनी चाहिए दोनों आर्टिकल्स की। तो दोनों आर्टिकल्स की आपको दिख रही है हंड्रेड हंड्रेड इक्वल एसपी है। पहले आर्टिकल पे आपको दस परसेंट का हो रहा है प्रॉफिट, यानी जो आपने बेचा इस आर्टिकल को सौ रुपये में तो आपको दस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, और दूसरे आर्टिकल पे आपको दस परसेंट का हो रहा है लॉस। तो हमारी कंडीशन क्या थी कि एसपी सेम होनी चाहिए और प्रॉफिट और लॉस की परसेंटेज सेम होनी चाहिए। तो हम क्या करेंगे, जब भी ऐसी कंडीशन आती है तो हमें पता चल जाएगा कि उस बंदे को डेफिनेटली लॉस होने वाला है ओवरऑल बिजनेस में। तो लॉस होने वाला है बिजनेस पे, तो लॉस की कुछ परसेंटेज भी होगी। तो लॉस की परसेंटेज निकालने का फॉर्मूला है एक्स स्क्वायर डिवाइडेड बाय हंड्रेड परसेंट। अब ये एक्स स्क्वायर क्या है, ये एक्स यही परसेंटेज है जो सेम है। तो फॉर एग्जांपल ये है आपके पास क्वेश्चन कि दोनों की एसपी है हंड्रेड हंड्रेड, एक पे आपको टेन परसेंट का प्रॉफिट, दूसरे पे आपको टेन परसेंट का लॉस हो रहा है। तो टेन का स्क्वायर अपॉन हंड्रेड परसेंट का उसको होगा ओवरऑल लॉस। ओवरऑल लॉस आ गया आपका हंड्रेड डिवाइडेड बाय हंड्रेड परसेंट, यानी कि वन परसेंट का आपको ओवरऑल लॉस हो रहा है। ठीक है, तो ये थी शॉर्ट ट्रिक कि कैसे हम इस क्वेश्चन को शॉर्ट कर देंगे, एक एक चीज़ एक एक स्टेप को बार बार करने के बजाय हम स्किप कर दें अगर वो सारे स्टेप और सीधा अपनी परसेंटेज निकाल लें, तो ऐसे क्वेश्चन इस तरीके से किए जा सकते हैं। अब मैं ये एक एग्जाम्पल की फॉर्म में आपको दिखा देता हूँ। सो ये क्वेश्चन हमने पिछले पार्ट सेकंड में भी किया था। उसमें क्या था कि उसमें यहाँ पर वैल्यूज़ दी हुई थी, ठीक है, वो वैल्यूज़ वाला भी दिखाऊंगा मैं, फिलहाल आपको परसेंटेज की बात कर रहा हूँ। राजू सोल्ड टू फ्लैट्स बारह लाख ईच, दोनों फ्लैट्स उसने बारह लाख के बेचे, हमारी एसपी है सेम, ठीक है। पहले पे उसको प्रॉफिट हुआ बीस परसेंट का, दूसरे पे उसको लॉस हुआ बीस परसेंट का। प्रॉफिट बीस परसेंट, लॉस बीस परसेंट। हमारी दोनों जो कंडीशंस थी कि हमारी एसपी सेम होनी चाहिए और प्रॉफिट और लॉस की परसेंटेज सेम होनी चाहिए, वो हो गई सेटिस्फाई। नेक्स्ट चीज़ क्या है, अब हमें पता चल गया कि ओवरऑल प्रॉफिट या लॉस निकालना है, ठीक है। अब हमें पता चल गया कि प्रॉफिट तो इसको डेफिनेटली नहीं होगा, क्योंकि हमने अभी पीछे सीखा कि इस ऐसी कंडीशन में बंदे को हमेशा लॉस ही लॉस होगा। तो लॉस की परसेंटेज क्या थी, एक्स स्क्वायर, एक्स क्या है यहाँ पे ट्वेंटी, तो ट्वेंटी का square divided by hundred which is equals to four hundred divided by hundred. तो लॉस की आपकी परसेंटेज आ गई फोर परसेंट की, हमारा लॉस का फोर परसेंट हो रहा है। प्रॉफिट वाले आपके ऑप्शन तो सीधे सीधे ही एलिमिनेट हो जाते हैं, आपको सिर्फ काम करना है लॉस पे, ठीक है। लॉस आ रहा है हमारा फोर परसेंट। ये आ गया कि अगर सिर्फ लॉस पूछा हो, अगर उन्होंने पूछा हो कि कितने रुपीस या फिर जिस जिस भी चीज़ का लॉस हो रहा है वो कैसे निकालेंगे, तो यहाँ पर आ गई हमारे पास वैल्यूज़। अब हमें एग्जैक्ट वैल्यू बतानी है कि कितने रुपीस का लॉस हुआ है। पिछले तरीके को ही आपने अप्लाई करना है, आपका लॉस परसेंटेज आएगा फोर परसेंट का। उन्होंने ओवरऑल बिजनेस में कहा है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, सीपी लेंगे ओवरऑल बिजनेस का, यानी फ्लैट वन का भी ये होगी CP flat one plus flat two, तो ये हमारी आ गई ओवरऑल सीपी इनटू लॉस कितना हो रहा है फोर परसेंट का, तो यहाँ पर आएगा ninety six divided by hundred is equals to बारह लाख रुपए ईच, बारह लाख रुपए ईच, यानी एक फ्लैट की कीमत बारह लाख है, दूसरे फ्लैट की कीमत भी बारह लाख है, तो टोटल कितनी हो गई चौबीस लाख। ठीक है, ये पार्ट समझ आया, ये चौबीस लाख कहाँ से आया? हम ओवरऑल कैलकुलेट कर रहे हैं। ओवरऑल अगर हमने फ्लैट वन और फ्लैट टू की सीपी हमने प्लस किया तो फ्लैट वन और फ्लैट टू की हम एसबीपी ऐड करेंगे। ठीक है, ट्वेंटी फोर फोर ज़ा ट्वेंटी फाइव ज़ा, तो सीपी आ गई twenty five lakh flat one plus flat two की। उन्होंने पूछा है ओवरऑल प्रॉफिट या फिर लॉस। इतनी चीज़ तो हमें क्लियर है कि लॉस ही होगा। देखिए सीपी है आ गई आपके पास ओवरऑल 25 लाख, एसपी है आपके पास ओवरऑल 24 लाख, तो आपको क्लियरली दिख रहा है एक लाख का आपको हो रहा है लॉस, तो एक लाख आ गया आपका ऑप्शन डी। जो मैंने पार्ट सेकंड में आपको कराया था वहां पर ऑप्शन डी में दस हज़ार था, तो उसका आंसर आया था नन ऑफ दीस, अगर आपको याद होगा तो। अब हम करेंगे हमारा आज का जो मेन टॉपिक है जो कि है डिसऑनेस्ट वेंडर वाला, ठीक है। सो क्वेश्चन आ गया आपकी स्क्रीन पर। A dishonest dealer promises to sell his goods at CP, यानी कि जो वेंडर है उसने कहा कि जितनी उसकी सीपी थी उतनी ही एसपी पे वो बेच देगा, but uses a weight of 900 grams instead of 1 KG of weight, ठीक है। हजार ग्राम होता है 1 केजी के बराबर, हजार ग्राम की जगह उसने 900 ग्राम का वेट लगाया, यानी उसने चीटिंग की। कितने की चीटिंग की? 100 ग्राम की चीटिंग की, ठीक है। Find the gain of this dishonest person in percent, ठीक है। अब ये क्वेश्चन कैसे होगा? सबसे पहली चीज हम मानेंगे कि सीपी जो है हजार ग्राम के लिए होगी हजार रुपीस, ये हमने एज्यूम किया है, मतलब ये वो वाली प्राइस है जिसपे ये जो डीलर है ये प्रोडक्ट को खरीद के लाया है, ठीक है। नेक्स्ट चीज, डीलर ने कहा कि वो प्रोडक्ट को बेचेगा सीपी पे ही, यानी डीलर के हिसाब से एसपी भी होनी चाहिए हजार रुपीस हजार ग्राम के लिए, ठीक है, ये डीलर ने कहा है। पर उसने गपला किया, उसने 9000 ग्राम बेचा हजार रुपीस का, ठीक है। सो पहले क्या था, हजार ग्राम के लिए हजार रुपीस थी सीपी, ठीक है। एसपी क्या है, 900 ग्राम के लिए हजार रुपीस, क्योंकि उसने गपला किया है। अब ऐसे क्वेश्चन में क्या करना होता है, जो भी उसने गपला किया होता है, जितने का भी उसने गपला किया होता है, देखिए जो उसने गपला किया है वही उसका प्रॉफिट है, ठीक है। तो हम वो प्रॉफिट मान लेते हैं 100 ग्राम का, 100 ग्राम यानी 100 रुपीस का, क्योंकि हमने लिखा है यहाँ पे 1000 ग्राम की सीपी है 1000 रुपीस। अब डिनोमिनेटर में यहाँ पर सीपी नहीं आएगा, क्यों? क्योंकि ये सीपी वेंडर ने बताई कि उसने इतनी यूज की, पर उसने असली में सीपी कितनी रखी, 900 ग्राम की, क्योंकि उसने तो 900 ग्राम का ही प्रोडक्ट बेचा ना, 1000 ग्राम उसने प्रोडक्ट खरीदा था, 900 ग्राम उसने प्रोडक्ट बेचा, ठीक है। 100 ग्राम का उसने कपड़ा किया जो उसके पास अभी भी पड़ा हुआ है, वो अपनी प्रॉफिट परसेंटेज 900 ग्राम पे ही निकालेगा जितना उसने बेचा। तो डिनोमिनेटर में आ गया 900 इंटू 100 आ गया, ठीक है। ये दो गए, ये दो गए, आपके पास आ गया यहाँ पर one by nine into hundred. One by nine किसके बराबर होता है, वन बाय नाइन होता है ग्यारह पॉइंट वन वन परसेंट के बराबर। क्वेश्चन समझ आया? फिर से बता देता हूं। देखिए उसने कहा कि सीपी हज़ार ग्राम की है, हज़ार रुपीस। उसने प्रॉमिस किया कि यही जो सीपी है वही एसपी होगी, पर उसने क्या किया, 900 ग्राम का वेट यूज़ किया और उसको बेचा हज़ार रुपीज़ में, क्योंकि कस्टमर को तो ये लग रहा था कि 900 ग्राम जो है हज़ार ग्राम के बराबर है, ठीक है। घपला तो शॉपकीपर ने किया, कस्टमर को यही लग रहा है कि उसने एक किलो का सामान ही खरीदा, जबकि उसने 900 ग्राम का सामान खरीदा था। घपला जो घपला किया शॉपकीपर ने वो होगा उसका प्रॉफिट, तो प्रॉफिट आ गया 100 ग्राम का। अब देखिए, जब तक उसने अपने पूरे थाउजेंड के थाउजेंड ग्राम का प्रोडक्ट बेचा ही नहीं, तो वो अपने थाउजेंड के थाउजेंड ग्राम पे प्रॉफिट क्यों कैलकुलेट करेगा? वो तो अपना प्रॉफिट उसी पे कैलकुलेट करेगा जितना उसने बेचा, ठीक है। तो वो अपना प्रॉफिट कैलकुलेट करेगा 900 ग्राम पे और 100 लगा देंगे हम परसेंटेज के लिए। तो इस जीरो से इस जीरो गया, वन बाय नाइन आया आपका, वन बाय नाइन होता है आपका 11.11% के बराबर, तो ऑप्शन सी आ गया आपका आंसर, ठीक है। अब इस कंसेप्ट से हमने एक चीज सीखी कि यूजुअली जो हम नीचे डिनोमिनेटर में लिखते थे सीपी, उसमें हज़ार आनी चाहिए, पर इसमें सीपी चेंज होगी, क्यों? क्योंकि उसने हज़ार का हज़ार ग्राम तो बेचा ही नहीं था। तो हम ये चीज़ कह सकते हैं कि जो फ्रॉड कर रहा है वो, वो आ रहा है हमारा प्रॉफिट परसेंट, ठीक है, जो फ्रॉड कर रहा है वो डिनोमिनेटर में आता है सीपी। अब सीपी की क्या होगा वो मैंने आपको अभी एक्सप्लेन किया, सीपी आपकी वही होगी जितना उसने प्रोडक्ट बेचा, ठीक है। ये चीज़ छोड़ दो, ये चीज़ मत ध्यान दो इस पे, जो मैं अब बता रहा हूँ उसी पे ध्यान दो। सीपी होगी आपकी जितनी उसने बेची, तो सीपी आपकी पिछले केस में थी नौ नौ सौ ग्राम, क्योंकि उसने 900 ग्राम बेची, इंटू हंड्रेड लगा दिया आपने, तो आपकी प्रॉफिट परसेंटेज आ जाएगी, ठीक है। अब इन्हीं के बेस पर हम करेंगे क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है जो कि कह रहा है एक शॉपकीपर ने प्रॉमिस किया कि वो एक आइटम को 20% प्रॉफिट पे ही बेचेगा। आपने एज्यूम कर लिया हज़ार ग्राम हज़ार रुपीस के बराबर सीपी एज्यूम्ड है, ये शॉपकीपर के पास आई है, ठीक है। उसने कहा कि वो सिर्फ 20% का प्रॉफिट लेगा, यानी वन थाउजेंड रुपीस में 20% का प्रॉफिट बारह सौ रुपीस आ गया। बट सेलिंग करने के time उसने 20% लेस वेट लिया, ठीक है, यानी कि उसने हज़ार ग्राम की जगह 800 ग्राम लिया, ठीक है, 800 ग्राम, 800 ग्राम के 800 रुपीस ही होंगे। फ्रॉड कितने का हुआ? 400 का, तो यही 400 होगा उसका प्रॉफिट। 400 का हुआ उसको प्रॉफिट डिवाइडेड बाय बेचा कितना उसने, 800 ग्राम इंटू 100, वन बाई टू इंटू सौ और वन बाई टू इंटू सौ होता है फिफ्टी परसेंट। सिंपल, और कुछ कंसेप्ट नहीं था। उसने कितना प्रॉमिस किया बेचने का? उसने कहा कि मैं बारह सौ रुपीज़ में बेचूंगा हज़ार ग्राम, पर उसने आठ सौ ग्राम बेचा बारह सौ रुपीज़ का। आठ सौ ग्राम की सीपी होनी चाहिए थी आठ सौ रुपये। फ्रॉड कितने का हुआ? चार सौ रुपीज़ का। तो यही चार सौ रुपीज़ का फ्रॉड उसका बना प्रॉफिट। प्रॉफिट डिवाइडेड बाय जितना उसने बेचा आठ सौ ग्राम इंटू हंड्रेड, आपका आ गया final answer. Next question, a merchant gain 14.28% due to use of faulty weight. If the customer purchased 2 kg item then how much he actually got? अब देखिए ये क्वेश्चन आ गया रिवर्स, जो अभी तक हमने क्वेश्चन किया ये उसका बिल्कुल रिवर्स आ गया। इन्होंने परसेंटेज बता दी कि इतना उसको गेन हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट चीज उन्होंने बताई कि उसने फॉल्टी वेट यूज किया, कस्टमर को लगा उसने दो केजी खरीद लिया, पर उसने दो केजी नहीं खरीदा हुआ था। उसने कितना खरीदा हुआ था, हम इस पे काम करेंगे। सबसे पहली चीज आप 14.28 को फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर दोगे वन बाय सेवन, सेवन है सीपी, वन होगा उसका प्रॉफिट, ठीक है, वन होगा प्रॉफिट क्योंकि इधर लिखा हुआ गेन, ठीक है, वन हो गया प्रॉफिट। अब हम इस पे काम करेंगे। बेचा उसने कितना, मतलब कस्टमर को क्या लग रहा है उसने कितना खरीदा, उसने खरीदा दो हजार ग्राम, ठीक है। इसको हम ऐसे लिख देंगे, मैं आपको सीधा ट्रिक ही बता रहा हूं। इसको हम ऐसे तोड़ देंगे सेवन और वन में, वन का उसको प्रॉफिट हुआ है, सेवन उसकी थी सीपी। तो ओवरऑल बिजनेस किया उसने कितने का, एट यूनिट्स का, ठीक है। ये आपने याद कर लेनी है इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है, जब रिवर्स में पूछा हो तो कैसे सॉल्व करना है। ओवरऑल बिजनेस हुआ है एट यूनिट्स का, तो एट यूनिट की वैल्यू आ गई टू थाउजेंड, वन यूनिट की वैल्यू आ गई टू थाउजेंड डिवाइडेड बाय एट यानी कि टू फिफ्टी। वन की वैल्यू है टू फिफ्टी, सीपी है सेवन, तो सीपी हो जाएगी आपकी टू फिफ्टी फोर ज़ा हो गया वन थाउजेंड और टू फिफ्टी थ्री ज़ा हो गया सेवन फिफ्टी, तो आ गया आपका one thousand plus seven fifty which is equals to one seven five zero. ये आई सीपी। मैंने आपको पिछले क्वेश्चन में ही बताया था सीपी क्या होगी, जितना प्रोडक्ट उसने बेचा होगा अपना प्रॉफिट वो उसी प्रोडक्ट पे गिनेगा। तो अगर वन सेवन फाइव जीरो आपकी सीपी आ रही है, यानी उसने वन सेवन फाइव जीरो ग्राम का ही प्रोडक्ट बेचा होगा, तो आपका सी ऑप्शन आ गया आपका फाइनल आंसर, ठीक है। इसी के साथ हमारा प्रॉफिट एंड लॉस का पार्ट थर्ड भी खत्म होता है। आज के पार्ट में हमने एक ट्रिक सीखी बहुत अच्छी सी, जिसमें एसपी सेम थी, प्रॉफिट और लॉस की परसेंटेज सेम थी, तो हमने एक फॉर्मूला लगाया X square divided by hundred, X है इसमें वही प्रॉफिट स्लैश लॉस की परसेंटेज, ठीक है, और हमने क्या किया, यहाँ से अपनी लॉस की फाइनल परसेंटेज निकाल ली। ये था हमारी ट्रिक। नेक्स्ट चीज़ हमने एक डिसऑनेस्ट वेंडर की कहानी देखी, उसके कंसेप्ट सीखे और उसके बेस पे क्वेश्चन सीखे। उन कंसेप्ट में भी एक हमने ट्रिक सीखी जो रिवर्स पे यूज़ करनी थी, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा आज का पार्ट होता है फुल एंड फाइनल ख़त्म। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, साथ ही साथ इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं और आप ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you.